दोस्तों gtl infra की बात करें तो फ्राइडे को स्टॉक के अंदर अपर सर्किट लगा, तो यहाँ पे देख सकते हो कि लोअर सर्किट और अपर सर्किट के फेर में पड़ चुका है स्टॉक। यहाँ पे देख सकते हो कि न लगातार अपर सर्किट लग रहे हैं न लोअर सर्किट लग रहे, लेकिन सीमित दायरे में ही ट्रेड कर रहा है। ऐसे में क्या करना चाहिए, कि इस लेवल पे खरीदारी करनी चाहिए या फिर इस स्टॉक से निकल जाना चाहिए। यहाँ पे दो बड़ी Breaking News निकल के आ रही है जिनको हम एक एक करके डिस्कस करने वाले। सरकार ने लिया है बहुत बड़ा फैसला, जिसका क्या असर होगा gtl पे, उसको समझने की कोशिश करेंगे। दूसरी तरफ बीएसएनएल की तरफ से काफ़ी बड़ी गुड न्यूज़ निकल के आ रही है। आपको ये पता ही होगा कि gtl infra का जो नेटवर्क है वो स्पेशली रूरल एरिया और ग्रामीण क्षेत्र में ज़्यादा है, और ऐसे में जो बीएसएनएल की सर्विस है वो भी ज़्यादा करके फोकस ऐसे क्षेत्र पे है। ऐसे में क्या gtl को इसका बेनिफिट मिलेगा, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। जो बड़ी डील हो रही है वो क्या इशारा करिए, क्या बड़े फंड हाउस इसमें एक्टिव है या फिर ऑपरेटर एक्टिव है, जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस पी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले gtl infra के कारोबार की बात करें तो स्टॉक की शुरुआत तो गिरावट के साथ हुई, 2.62 पर क्लोजिंग थी गुरुवार की 2.75 के आसपास। इंट्राडे में यही लो है और जो हाई बना वो 2.88 का है, तो अपर सर्किट लगा है 2.88 पर 4.73% की शानदार तेजी। अब इसकी परफॉर्मेंस अगर आप देखें तो पिछले कई दिनों से अपर सर्किट लोअर सर्किट के फेर में पड़ गया है और देख सकते हो कि जो स्टॉक लगातार दौड़ा उसके बाद में जो गिरावट का दौर शुरू हुआ तो 19 जुलाई को इसमें लोअर सर्किट का दौर खत्म हुआ। 22 जुलाई से फिर अपर सर्किट लगने लगा और चार ट्रेडिंग सेशन में यहाँ पे अपर सर्किट लगा और 2.71 के आसपास जो स्टॉक था वो 3.12 तक पहुँच गया 25 जुलाई तक। 26 जुलाई को इसके अंदर फिर लोअर सर्किट लगा, 2.96 के आसपास स्टॉक आ गया। तो उसके बाद 29 जुलाई को आप देख सकते हो कि इसमें क्लोजिंग पॉजिटिव रही, अपर सर्किट नहीं लगा लेकिन क्लोजिंग पॉजिटिव रही है। उसके बाद 30 जुलाई से स्टॉक में फिर गिरावट शुरू हुई, तो 30 जुलाई से देखें तो तीन दिन तक लगातार इसमें लोअर सर्किट लगे, 2.75 तक स्टॉक आ गया और फाइनली 2 अगस्त को फिर से देख सकते हो कि इसमें अपर सर्किट लगा। तो एक बात समझ में आ रही है कि अब यहाँ पे न तो बड़ी तेज़ी की संभावना बने न गिरावट की, एक सीमित दायरे में अब ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि जो ऑपरेटर इसमें एक्टिव थे वो फिलहाल इसमें अभी इतने ज़्यादा तेज़ी से अपने पोजीशन को यहाँ पे क्लियरली एक तरफ नहीं कर रहे हैं और ये क्लियरली समझ सकते हो कि इसमें बहुत सारे अलग-अलग ग्रुप सक्रिय और इस वजह से इसका डायरेक्शन अभी तो क्लियरली समझ में नहीं आ रहा है। और ऐसे में हो सकता है कि स्टॉक आने वाले इसमें किसी डायरेक्शन में चला जाएगा, उसके लिए कुछ बड़े ट्रिगर का इंतजार करना होगा। अब जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है टाटा कंपनी फिर से मार्केट में आने को तैयार हो चुकी है। आपको पता होगा टाटा टेलीकॉम का बिजनेस जो बाद में कंपनी ने बेच दिया था, टाटा टेलीकॉम का बिजनेस एयरटेल को, और company Tata group telecom business से बाहर निकल के दिया। अब टाटा फिर से इस मार्केट में एंट्री करना चाहते हैं, उसके लिए इस बार बी एस एन एल जरिया बनाए। बी एस एन एल और टाटा मिल के अब four G five G service की तरफ आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे। तो देख सकते हो कि एक रूरल एरिया के अंदर जहाँ तक अभी तक फोर जी सर्विस नहीं पहुँच पाई, वहाँ पे बी एस एन एल और टाटा मिलकर अब सर्विस प्रोवाइड करेंगे और आने वाले समय इस काम को तेज़ी से वो आगे बढ़ाते हुए दिखाई देंगे। तो बी एस एन एल इस रेस में जो बहुत पीछे रह गया, तीन प्राइवेट प्लेयर है, अब टाटा के साथ मिलकर बी एस एन एल उनके साथ में लड़ने को तैयार है, क्योंकि एक तो प्राइस हाइक कर लिया तीनों कंपनियों, ऐसे में अब लोग भी चाहते हैं कि कोई नया प्लेयर हो जिससे कुछ उनको बेनिफिट मिले। बी एस एन एल अब सस्ते में सर्विस प्रोवाइड करेंगे तो कस्टमर उनकी तरफ आ सकते हैं और टाटा का साथ मिल गया, इसका मतलब ये है कि ये कंपटीशन फाइट दे सकते हैं उनको। तो बिल्कुल एक तरह से देखें तो एक और बहुत ही अच्छा मौका दिखाई दे रहा है। काफ़ी ज़्यादा गाँव में जहाँ पे ग्रामीण क्षेत्र में अभी तक दूसरी कंपनियाँ उतनी खास सर्विस नहीं दे पा रही है, वहाँ पे बी एस एन एल सर्विस दे सकते हैं टाटा की मदद से। और gtl के लिए बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि gtl infra के जो नेटवर्क है वो गांव-गांव में पहुँचे हुए, शहरों की बजाय उनका नेटवर्क गाँव में ज़्यादा है, रूरल एरिया में ज़्यादा है। तो इस पार्टनरशिप का उद्देश्य है कि कम से कम वन थाउजेंड गाँवों को फोर जी सर्विस और हाई स्पीड इंटरनेट से लैस किया जाए। बीच में कुछ रूमर्स भी चले थे कि बी एस एन एल का अधिग्रहण टाटा कर सकता है और ये प्राइवेट कंपनी बन सकती है, लेकिन आप देखें तो ऐसी अभी फ़िलहाल संभावना नहीं है। सरकार इस बी एस एन एल जैसी प्राइवेट प्लेयर के हाथ में नहीं देना चाहते, बल्कि टाटा ग्रुप के साथ में पार्टनरशिप करके बी एस एन एल को मजबूत करना चाहते। फिलहाल बी एस एन एल के प्राइवेटाइजेशन का कोई सवाल ही नहीं उठ रहा है। अभी एक तरह से बी एस एन एल से बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि ट्वेल्व से लेकर ट्वेंटी फाइव परसेंट की प्राइस हाइक की है तीनों प्लेयर ने, और ऐसे में आप देख सकते हो कि लोग भी चाहते हैं कि उनको कोई और ऑप्शन मिले। अगर B S N L five G service शुरू कर देते हैं तो फिर कस्टमर तुरंत उनकी तरफ अट्रैक्ट हो सकते हैं। तो एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी इस समय gtl infra के लिए दिखाई दे रही है। एक जो बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है, सरकार ने एक बड़ा फैसला किया है, एक नया रूल्स लागू किया है टी आर आई की तरफ से। अब ये जो रूल्स है ये सभी प्लेयर के लिए लागू होगा, चाहे वो जियो, एयरटेल हो, वोडाफोन हो या बी एस एन एल, जो सबके लिए लागू होगा। इस नया अभी स्टैंडर्ड ऑफ क्वालिटी सर्विस यानी क्यू ओ एस सर्विस शुरू की है। इस नए रूल्स के तहत अब उनको सेवा में कमी पे पेनल्टी भी लगेगी और लोगों को उसका फिर से मुआवजा देना होगा। यानी एक दिन से ज़्यादा कहीं पर अगर सर्विस नहीं दे पाती है कंपनी तो उसके बदले में उनको वो पैसे का जो भुगतान उन्होंने किया कस्टमर को वापस करना होगा। अगर पोस्ट पेड सर्विस है तो उनका मंथली चार्ज बढ़ा के देना होगा।
या फिर उनके पैसे कम होंगे। अगर किसी ने प्रीपेड रिचार्ज किया हुआ है तो उसको समय यानी टाइम बढ़ा के देना होगा, यानी अब वो नहीं चलेगा। यानी आप अगर सेवा में कमी के दोषी है तो आपके ऊपर पेनल्टी भी लगेगी और इसको पचास हज़ार से बढ़ा के एक लाख रुपये कर दिया गया, यानी करीब एक लाख रुपये तक की पेनल्टी भी लगेगी। और साथ में जिस डिस्ट्रिक्ट के अंदर या फिर जिस तहसील के अंदर सेवाएँ उनकी बाधित हुई है तो वहाँ के जितने भी उनके जो ग्राहक हैं उन सबको पैसे वापस करने होंगे। तो इससे अब चिंतित हो गई टेलीकॉम कंपनियाँ, उनका कहना है कि इससे उनको भारी नुकसान होगा और अल्टीमेटली सीधा इसका बोझ भी जनरल पब्लिक के पास ही जाएगा, क्योंकि हम फिर और प्राइस बढ़ाएंगे। तो ये कुल मिला के सरकार को एक तरह से यहाँ पे ब्लैकमेल कर रही है ये कंपनियाँ कि हम और कस्टमर को बाहर देंगे, ऑलरेडी पहले से ही प्राइस बढ़ा दी गई है। तो ऐसे में अगर आप देखें तो सरकार का नियम भी ठीक है, क्योंकि कई बार सेवाएं बहुत ज़्यादा बाधित होती है, लोगों को पैसे देने के बावजूद उनको उनके जो अटके काम अटक जाते हैं। सबसे बड़ी बात है कि अगर चाहे हॉस्पिटल हो या फिर बैंक हो, ऐसी जगह पे अगर सर्विस रुकती है तो बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है। और इसीलिए सरकार ने यह कदम सही उठाया ताकि ये आने वाले समय जो सर्विस है वो सुचारू रूप से चल पाए। तो कुल मिला के देख सकते हो कि ये जो आने वाला जो समय है ये टेलीकॉम सेक्टर में एक बदलाव लाने वाला है, रिवोल्यूशन लाने वाला है। और ऐसे में ये जो छोटा पेनी स्टॉक है क्या ये धमाका करेगा? तो कुछ डील जो हुई है उनका क्या है उसको समझने की कोशिश करते हैं, क्या यहाँ पे बड़े फंड हाउस इस समय खरीदारी कर रहे हैं। तो सुबह नौ बजकर सत्तावन मिनट पर टू पॉइंट सिक्स फोर की प्राइस से eighty eight lakh thirty three thousand शेयरों की एक बिकवाली हुई। फिर नौ बजकर सत्तावन मिनट पर टू पॉइंट सिक्स सेवन की प्राइस से one crore eighty lakh ninety three thousand शेयरों की ज़बरदस्त खरीदारी हुई। फिर नौ बजकर अट्ठावन मिनट पर लगभग उसी समय टू पॉइंट सिक्स फाइव की प्राइस से यहाँ पे देख लो कि one crore twenty one lakh fifty thousand शेयरों की ज़बरदस्त खरीदारी और हुई, यानी किसी बड़े फंड से लगभग ढाई करोड़ के आसपास शेयर खरीदे। फिर दो बजे टू पॉइंट एट एट की प्राइस से यहाँ पे देख सकते हो कि करीब three crore fifteen lakh thirty thousand शेयरों की ज़बरदस्त प्रॉफिट बुकिंग हुई, इससे थोड़ी सी शेयर प्राइस नीचे आई। फिर दो बजकर चौपन मिनट पर टू पॉइंट एट एट की प्राइस से यहाँ पे वन करोड़ फिफ्टीन लाख शेयरों की एक बड़ी खरीदारी फिर से हुई। तो क्लियरली देख सकते हो कि खरीदारी बिकवाली दोनों तरफ का माहौल बना हुआ। फिर दो बजकर चौपन मिनट पर टू पॉइंट एट एट की प्राइस से यहाँ पे three crore twenty three lakh fifty four thousand शेयरों की बम्पर खरीदारी हुई और इसने लगा दिया अपर सर्किट। अब यहाँ पे इसकी वीकनेस और इसके स्ट्रेंथ देखें तो फिलहाल आप देखें एस डब्ल्यू ओ टी के माध्यम से इसमें छः स्ट्रेंथ है और इसकी अपॉर्चुनिटी एट है, दोनों मिला के फोर्टीन पॉइंट है जो पॉजिटिव है। कमजोरी देखें तो वीकनेस इसमें नौ है और एक थ्रेट है जो दस है। तो अपॉर्चुनिटी और स्ट्रेंथ के मुकाबले वीकनेस थोड़ी सी कम है, इसका मतलब ये है कि इसके अंदर प्लस पॉइंट तो है, भले ही ये कंपनी इस समय लॉस मेकिंग हो, बहुत सारी प्रॉब्लम भी हो, भारी भरकम कर्ज हो, लेकिन सबसे जो बड़ी बात है कि ये जो सेक्टर है इसमें सरकार का पूरा सहयोग मिल रहा है और ऐसे में ये स्टॉक आने वाले इसमें बेहतर प्रदर्शन कर सकता है।
ऐसे में कुछ निवेश किया जा सकता है, लेकिन रिस्की स्टॉक बहुत है, बहुत ही लिमिटेड आपको निवेश करना चाहिए। बड़ा निवेश तो इस स्टॉक के अंदर बिल्कुल न करें, आने वाले समय निवेश आपका डूब भी सकता है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.